एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम RRB group d से रिलेटेड सामान्य ज्ञान के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझेंगे। प्रैक्टिस सेट नंबर 89 वाला है ये। दोस्तों RRB group d के इस प्रैक्टिस सेट में 25 महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान के प्रश्नों को शामिल किया गया है, जो कि विगत वर्षों की परीक्षाओं में मुख्य भूमिका निभा चुके हैं। इन प्रश्नों के अध्ययन से आपकी तैयारी और भी मजबूत होगी एवं अभ्यर्थी को परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने में मदद मिलेगी। RRB group d परीक्षा सामान्य ज्ञान जीके के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों RRB के अंदर पूछे गए जो पिछले एग्जामों के अंदर वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर सॉल्व करेंगे, जो आगामी RRB group d के एग्जाम के लिए बिल्कुल रामबाण की तरह साबित होने वाले हैं। अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देवे और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे। पहला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में निरक्षरों की संख्या जो है सबसे ज़्यादा है? सबसे ज़्यादा निरक्षर जो है वो कौन सा राज्य है तो आपको बताना है। सबसे ज़्यादा निरक्षर बिहार राज्य आता है नंबर एक पर। और उसके बाद दोस्तों अगर सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य की अगर बात की जाए तो वो केरल आता है। केरल की जनसंख्या सर्वाधिक साक्षर है और बिहार की जनसंख्या जो है सबसे कम साक्षर है। अगर किस राज्य का जो जनघनत्व है सबसे अधिक है तो उसमें भी जो है बिहार का नाम आता है। बिहार का जनघनत्व जो है राज्यों के अंदर सबसे अधिक है। केंद्र शासित प्रदेश के अंदर दोस्तों दिल्ली का जो है जनघनत्व सबसे अधिक है। उसके बाद अगला प्रश्न है, जून 1999 में जी एट का शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? जी एट का जो शिखर सम्मेलन है, जी एट का मतलब आठ देशों का ये एक समूह है जो पर्यावरण से संबंधित जो है आता है और इसका शिखर सम्मेलन 1999 के अंदर जो है कोलोन के अंदर हुआ था। दो ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया के सबसे बड़े पुल का जून उन्नीस सौ अट्ठानवे में कहाँ उद्घाटन किया गया था? दोस्तों दक्षिणी एशिया का पुल बताना है जिसका उद्घाटन जून उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर कहाँ पर किया गया था, तो इसका राइट आंसर जो है बांग्लादेश हो जाएगा। बांग्लादेश तीसरा ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी थी ये थी। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर दो प्रमुख नगर आते हैं, एक तो मोहनजोदड़ो और एक हड़प्पा। दोनों नगर जो है पाकिस्तान के अंदर स्थित हैं और भारत के अंदर भी बहुत सारे जो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल आते हैं, जिसमें राजस्थान का कालीबंगा भी जो है आता है और कालीबंगा जो है घग्गर नदी के तट पर स्थित है। और सिंधु घाटी सभ्यता में जो सबसे पहले ये जो जिन नदियों के तट पर बसी थी वो चेनाब नदी आती है और चेनाब और रावी, व्यास, झेलम ये सभी जो है हिमालय से निकलकर जो है पाकिस्तान की तरफ बहने वाली नदियाँ के अंदर आता है और चिनाब नदी के तट पर जो ही सिंधु घाटी सभ्यता का जो है विकास हुआ था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य प्रधानमंत्री थे। तो कौटिल्य जो थे उनका एक नाम विष्णुगुप्त या फिर उनको जो है चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है। और चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जो है ये प्रधानमंत्री बने थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है मौर्य वंश की स्थापना की थी। इन्होंने घनानंद को हराकर जो है वहाँ पर जो है पाटलिपुत्र के अंदर जो है मौर्य वंश की नींव डाली थी। और तब जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है कौटिल्य के द्वारा जो है इनको सहायता प्राप्त हुई थी और कौटिल्य को ही जो है इन्होंने प्रधानमंत्री बनाया था। और कौटिल्य के द्वारा ही एक प्रसिद्ध पुस्तक जो है अर्थशास्त्र जो है लिखी गई थी और चाणक्य इसका एक और जो है दूसरा नाम था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वंश के साम्राज्य की सीमाएं भारत के बाहर तक फैली थी? तो भारत के बाहर तक जाने वाली जो सीमाएं थी वो कुषाण वंश की थी और कुषाण वंश का जो प्रतापी शासक हुआ था कनिष्क हुआ था और कनिष्क ने जो है रेशम मार्ग पर जो है नियंत्रण रखा था और रेशम मार्ग जो थी वो चीन से भारत तक जो है रेशम की सप्लाई करने का एक मार्ग था और वहाँ तक जो है कनिष्क की सीमाएं फैली हुई थी। तो कुषाण वंश जो था उसका साम्राज्य जो भारत के बाहर तक भी जो है फैला हुआ था। गुप्त वंश की स्थापना की बात करें तो श्री गुप्त के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। मौर्य वंश की स्थापना जो थी वो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो कनिष्क जो को हराने वाला कनिष्क जो था कुषाण वंश से संबंधित था और पान चाऊ जो चीन का शासक था यानी कि जनरल था उसके द्वारा जो है कनिष्क को हराया गया था। एक ऑप्शन यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, तोरमाण किस जाति दल का था? तो तोरमाण जो था वो हूण वंश का था। तीसरा ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है, हूण वंश का तोरमाण शासक था। अगला प्रश्न है, विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किस वंश के शासक के द्वारा की गई थी? तो विक्रमशिला जो महाविहार हैं वो बिहार के अंदर स्थित हैं और इसकी जो स्थापना है वो पाल वंश के द्वारा की गई थी। चौथा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, रणजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो रणजीत सिंह को जो है राजा की उपाधि जमान शाह के द्वारा दी गई थी। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, गुरु नानक देव सिख धर्म के प्रवर्तक का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक देव जो सिख धर्म के प्रवर्तक थे उनका जो जन्म है वो तलवंडी के अंदर हुआ था। ये आपको याद रखना है, तलवंडी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पंचमार्क सिक्का कहाँ चलता है? तो पंचमार्क सिक्का जो है वो मौर्य काल के अंदर चलता है। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, कंप्यूटर शब्दावली में यूआरएल का विस्तारित रूप क्या है? तो यूआरएल का जो विस्तारित रूप है वो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है। तीसरा ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से किसे आइलैंड ऑफ प्रेसिपिटेशन कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइलैंड ऑफ प्रेसिपिटेशन कहते हैं। तो डोम माउंटेन्स जो हैं उनको आइलैंड ऑफ प्रेसिपिटेशन के नाम से जाना जाता है। डोम माउंटेन्स आपको याद रखना है। दूसरा ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, करो या मरो का जो भारत के स्वाधीनता संग्राम का सर्वाधिक शक्तिशाली नारा था, यह नारा किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी के द्वारा जो है यह नारा दिया गया था। Mahatma Gandhi option number two इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो भारत में रेल के डिब्बे दो जगह बनाए जाते हैं, एक तो कपूरथला में और एक पेरम्बटूर में। कपूरथला जो है और एक पेराम्बटूर जो है, दोनों जगह जो है रेल के डिब्बे के जो है बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, बुद्ध का जन्म हुआ था। तो बुद्ध का जन्म जो है वो तलवंडी के, दोस्तों गुरु नानक जी का जन्म अभी बताया था आपको, तलवंडी के अंदर हुआ था। और भगवान बुद्ध का जन्म पंद्रह पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। लुम्बिनी वर्तमान में बिहार राज्य में आता है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध की जो माँ थी वो किस वंश से संबंधित थी? तो गौतम बुद्ध की माँ जो थी वो कोलीय वंश से संबंधित थी। अगला प्रश्न है, जैन तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन था? तो सबसे अंतिम जैन तीर्थकर जो थे वो महावीर स्वामी थे, जो चौबीसवें नंबर के जैन तीर्थकर थे। और तेईसवें नंबर के जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ थे और प्रथम नंबर के जैन तीर्थकर जो थे वो ऋषभ देव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में टीक की लकड़ी बहुत ज़्यादा मात्रा में कहाँ पैदा होती है? तो भारत में टीक की लकड़ी जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में मध्य भारत के यानी कि दक्कन का पठार या जो मध्य भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसके अंदर पाई जाती हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है 2001 में प्रथम अफ्रीकी एशियाई खेलों का आयोजन स्थल है। जो पहली बार अफ्रीकी एशियाई जो खेल हुए थे 2001 के अंदर, उनका सर्वप्रथम जो आयोजन है वो भारत के अंदर किया गया था। एक ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ 1945 में कब आधिकारिक रूप से अस्तित्व में आया था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है 1945 के अंदर हुई थी और जो डेट थी वो 24 अक्टूबर थी। 24 अक्टूबर 1945 के दिन जो है यूएनओ यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी और जिसका मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी यानी कि न्यूयॉर्क के अंदर आता है। अगला प्रश्न है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना कौन सा है? तो शक संवत के अंदर जो है हिंदी पंचांग आता है और इसका जो अंतिम जो महीना है वो फाल्गुन आता है, जो लगभग मार्च महीने के अंदर पड़ता है। चौथा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का कौन से राज्य का क्षेत्रफल जो है सबसे बड़ा है? इसका आंसर आपको अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है कि भारत का कौन सा राज्य क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या कर्नाटक। चारों ऑप्शन में से आपको जो भी राइट आंसर है उसका आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जो है ज़रूर देना है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देवे और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल न भूलें। इसी प्रकार के railway group d से संबंधित वीडियो देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है railway group d की playlist दी गई है, वहाँ से जो है दोस्तों आप और अधिक प्रैक्टिस सेट का जो है स्टडी करके एग्ज़ाम के अंदर जो है अच्छे नंबर ला सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।